हेलो फ्रेंड्स, आज हम देखेंगे 28 feet width into 40 feet length का एक house plan. ठीक है, तो 28 feet into 40 feet equal to 1120 square feet का ये हमारा प्लॉट का साइज। ठीक है, ये हमारा Plot Area है। तो यहाँ पे मैंने एक 2 BHK वाला house plan ड्रॉ किया हूँ और इसके साथ Car Parking भी रखा हूँ। ओके, तो ये हो गया हमारा प्लान। यहाँ पे आगे की तरफ रहेगा हमारा मेन रोड। ये हो गया हमारा फ्रंट साइड जहाँ पे हमारा मेन रोड है और इसका जो साइज है आगे की तरफ ये 28 फीट विड्थ में और ये लेंथ में रहेगा दोनों साइड 40 फीट। ये हो गया हमारा प्लॉट। तो प्लॉट का तीनों तरफ, इधर इधर और इधर, तीनों तरफ पड़ोसों का मकान है। तो मैंने इस तरफ ढाई फीट का स्पेस छोड़ा हूँ, दो फीट सिक्स इंच का। फिर इस तरफ भी दो फीट सिक्स इंच का स्पेस छोड़ा हूँ, ढाई फीट का स्पेस छोड़ा हूँ और पीछे की तरफ दो फीट का स्पेस छोड़ा हूँ ताकि हमारा घर को प्रॉपर वेंटिलेशन हो सके। तो अभी मैं इसे हाईलाइट करूँगा और आगे आपको एक एक करके डिटेल्स में बताऊँगा। तो पहले मैं इसे हाईलाइट कर लेता हूँ। तो यहाँ पे मैंने जो हमारा आउटर वॉल है, जो बाहरी दीवार है, इस सारी दीवार को मैंने नौ इंच का रखा हूँ और जितना इंटरनल वॉल है, जो अंदर का दीवार है, घर के अंदर जो पार्टीशन वॉल है, इसे मैंने पाँच इंच का रखा हूँ, क्योंकि ये हमारा घर आरसीसी स्ट्रक्चर में बनेगा। जब हम आरसीसी स्ट्रक्चर में बनाते हैं तो हमारा घर का जो लोड, जो छत का जो लोड रहता है, पूरा के पूरा हमारा कलम और बीम के ऊपर रहता है। इसीलिए जो इनर वॉल है, जो इंटरनल वॉल है, जो पार्टीशन वॉल है, इसे हम पाँच इंच का रखने से भी चलेगा। ठीक है, तो ये इनर वॉल जो मैंने रखा हूँ पाँच इंच का, ये रेड कलर में हाईलाइट कर रहा हूँ और जो बाहरी दीवार देख रहा है आप, ये मैंने ब्लू कलर में हाईलाइट कर दिया जो नौ इंच का है। ठीक है, तो अभी मैंने सारे पाँच इंच का दीवार जो है इनर वॉल है, इसे मैंने रेड कलर में करते जाऊंगा। तो ऐसे करके एक एक करके सारी दीवार को मैंने हाईलाइट कर दूंगा। तो ये जो मैंने प्लान बनाया हूँ, ये प्लान एक सब्सक्राइबर का रिक्वायरमेंट को बेस करके बनाया हूँ। उसने मेरे एक वीडियो पे कमेंट करके अपना प्लॉट का साइज और उनका जो रिक्वायरमेंट है इसी को मैंने कमेंट करके दिए थे। तो इसी कमेंट को बेस करके मैंने ये प्लान ड्रॉ किया हूँ और आशा करता हूँ कि उनको ये प्लान ज़रूर पसंद आया है। ठीक है, तो आप भी देखिए, आपको ये प्लान पसंद आ सकता है, आप भी अपना मकान इसे बना सकते हैं। ये ग्रीन कलर जो हाईलाइट कर रहा हूँ, ये है हमारा विंडोज और वेंटिलेटर। चारों तरफ मैंने विंडो रखा हूँ ताकि हमारा घर को प्रॉपर वेंटिलेशन हो सके, प्रॉपर एयर और हवा आ सके।
यहाँ पे मैंने डूस वगैरह हाईलाइट कर दूंगा, ठीक है। ये मेन डोर रहेगा तीन फीट छः इंच का, बाकी जितने डोर्स रहेगा हमारा रूम्स का ये रहेगा तीन फीट, और जो छोटा छोटा रूम्स रहेगा toilet cum bathroom puja room इसका रहेगा दो फीट फाइव इंच, दो फीट सिक्स इंच, ठीक है। तो ये हो गया हमारा डोर्स। और इधर ये ओपन रहेगा तो इसे भी मैंने blue colour sorry green colour में हाईलाइट कर देता हूँ। तो फ्रेंड्स ये रहा आपका पूरा प्लान। अभी मैं इस प्लान के बारे में आगे आपको डिटेल्स में बताऊंगा, लेकिन इससे पहले मेरा एक छोटा सा रिक्वेस्ट है कि आप मेरा चैनल में नया है या अभी तक मेरा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना। तो चलो इस प्लान के बारे में आगे मैं आपको डिटेल्स में बताता हूँ। यहाँ पे रहेगा हमारा एंट्रेंस, जहाँ से हम लोग घर को एंट्री करेंगे। जब हम घर को एंट्री करेंगे आपको पहला मिलेगा एक बड़ा सा पार्किंग एरिया। ये रहा हमारा Car Parking, <clears throat> ठीक है। इसका जो साइज रहेगा ये यहाँ से यहाँ तक की, मतलब हमारा जगह जितना तक है यहाँ से यहाँ तक की ट्वेल्व फीट नाइन इंच, ठीक है। और लंबाई में रहेगा यहाँ से यहाँ तक फोर्टीन फीट नाइन इंच, ठीक है। बड़ा सा एरिया है। और यहाँ पे आपको सीढ़ी मिलेगा छत के ऊपर जाने के लिए, तो ऐसे जाएंगे, फिर इसे राइट टर्न लेके छत के ऊपर जाएंगे इसे। तो यहाँ पे सीढ़ी का जो चौड़ाई है ये तीन फीट है, तो हमने बारह फीट नौ इंच से तीन फीट निकाल दिया तो आपको लगभग नौ फीट का मिल जाएगा। तो यहाँ पे आपको नाइन फीट इंटू जो हमारा फोर्टीन फीट नाइन इंच इतना हमारा Car Parking के लिए स्पेस मिल जाएगा आपको। तो यहाँ पे आराम से हमारा एक Car Parking हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद ये रहा हमारा मेन डोर, घर को एंट्री करेंगे यहाँ से तो पहला मिलेगा एक बड़ा सा हॉल। हॉल का जो साइज है ये चौड़ाई में ग्यारह फीट है और लंबाई में है तेरह फीट, ओके। इसके बाद एंट्री करके जब लेफ्ट तरफ हम जाएंगे तो ये रहा हमारा Kitchen. Kitchen का जो साइज है ये चौड़ाई में छः फीट रहेगा और लंबाई में रहेगा ग्यारह फीट, ओके। बहुत बड़ा सा Kitchen है, तो यहाँ पे हम लोग स्लैब डाल सकते हैं, ठीक है, लोअर स्लैब। और यहाँ पे आप लोग स्टोरेज एरिया कर सकते हैं, इस जगह भी स्टोरेज कर सकते हैं, ठीक है। इसके बाद इधर आएंगे तो ये रहा आपको एक आर्च मिलेगा, चार फीट चार इंच का आर्च रहेगा, ठीक है। और अंदर जाएंगे तो छोटा सा रूम दिख रहा है, ये रूम है हमारा Puja room. Puja room का जो साइज रहेगा ये चार फीट चार इंच चौड़ाई में और लंबाई मिलेगा आपको साढ़े छः फीट, छः फीट छः इंच का। इसके बाद ये रहा और एक आर्च जो साढ़े तीन फीट का रहेगा, ठीक है। अंदर जाएंगे तो इस तरफ ये जो छोटा सा रूम है ये हमारा Common टॉयलेट कम bathroom. इसका साइज रहेगा चौड़ाई में चार फीट चार इंच और लंबाई में रहेगा सात फीट, ठीक है। इसके बाद इसके सामने ये हमारा पहला Bedroom, Bedroom वन।
इसका साइज़ रहेगा चौड़ाई में दस फीट, टेन फीट और लंबाई में बारह फीट। तो पहला बेडरूम टेन बाय ट्वेल्व का। इसके बाद ये रहा हमारा सेकंड बेडरूम, बेडरूम टू, ठीक है। तो हम इसे मास्टर बेडरूम भी कहेंगे। ये रहा हमारा मास्टर बेडरूम। तो इसका चौड़ाई रहेगा ग्यारह फीट और लंबाई रहेगा बारह फीट। और इसके साथ ये रहा हमारा ड्रेसिंग एरिया, ठीक है, जिसका चौड़ाई रहेगा यहाँ पे साढ़े तीन फीट, मतलब तीन फीट छः इंच और लंबाई रहेगा चार फीट चार इंच। और यहाँ पे एक अटैच टॉयलेट कम बाथरूम है, जिसका चौड़ाई रहेगा चार फीट चार इंच और लंबाई रहेगा साढ़े छः फीट, छः फीट छः इंच। तो फ्रेंड्स, ये रहा आपका पूरा प्लान। आशा करता हूँ आपको मेरा ये प्लान, मेरा ये वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा। तो एक लाइक करना, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना और अभी तक मेरा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना। और ये वीडियो देखने के बाद मेरा ये प्लान कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताना। Okay, thank you.